हेलो गाईज मैं हूँ समीर आज के वीडियो में हम पैकेज यसी का वीडियो देखेंगे इसमें के इतने कंप्रेसर और कौनसा ब्लोवर लगा हुआ है किस तरह का मोड़र हम उसमें यूज करते हैं ब्लोवर को रंड करने के लिए यह सब आजम इस वीडियो में study करेंगे और इसमें किस तरह से कंप्रेंसर कंप्रेंसर फ्राण करन इसको रंड किया जाता है इसके वीडियो भी आजम ग्री습니다 पनल में देखेंगे तो जब भी मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बелей क len को प्रेस कर ले बरे आगे आने पर झार वाज वीडियो circuit वे फ़र हाई सैड का बनाये था इस जगह पर जहाँ पर चार लगा ववा है यहां पर है इसके पीछे और नंबर थ्री और प्रक्रिस्यार नंबर फोर चार कंप्रसर लगा हुआ है जिसमें के यहां पर एक वी टाइप कंडेंसर है यहां पर यहां पर दो कंडेंसर है और यहां पर दो कंडेंसर है मतलब के चार कंपरसर के लिए यहां पर चार कंडेंसर दिया हुआ है ठीक है यहां पर यह लगा हुआ है it is HP switch और कि सक्ष्टन लाइन पे लगा हुआ है LP सुिच आज हम इसकी इंडौर में देखेंगे कि किस तरह का मोटर हम इसमें यूज़ करते हैं और किस तरह का ब्लोवर इसमें लगा हुआ है आज हम इसकी स्टेडी करेंगे ये इस जगह पर ये मोटर है जो के एक सीमेंस कमपनी का मोटर है देखिए यह इसका पुली है और इस जगह पे यह लगा हुआ है ब्लोवर इसका के यह जो फ्लाइवील है यह ज्यादा बड़ा है जिस वज़ा से मैं इसे पूरा कवर नहीं कर पा रहा हूं और इसके अंदर यह ब्लोवर है इसे स यह इसका फ्लाइवील पुली यह फ्लाइवील है इसके अंदर में यह बेरिंग लगा हुआ है और येलोव वाला जो है वो शाफ्ट है और उपर ब्लोवर है इसके बाद इस जगह पे देखिए यहाँ पे चार थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वर्ब लगा हुआ है और इ उसे सिंगल सिंगल निकाला गया है फ्रियान को डिस्ट्रिबूट्बूट कर ले के लिये यह ईकस्पेंशन वर्ब है एक दो तीन और 4 चार कंप्रसर का चार एक्सपेंशन वर्ब है इस जगह पे चाडों सप्रेट है यहां से दो सक्षन लाइन इस जगह से है औरinsky स्थे ैन है यह एक लाइन, दो लाइन और नीचे एक लाइन और दो लाइन यह चारों लाइन जो है यह इस जगह से यह सक्षण लाइन हो गया और centrally in कर रहा है यहां से इस जोना पर से फिर्योन in कर रहा है expansion valve से expansion valve से इस जगह से आउट होते हुए, यह इन करेगा कुलिंक कौइल पर, यह सामने जो है, ह्याहिआ पर यह Cory humility है, यहां पर एक कुलिंक कौइल है, है और नीचे एक cool निचे एक कुलिंक कौइल है, यहं पर टोटल दो अड्रेंश लाइन वुअध को इसके बाद से जगा परेक एक सेनसर लगा ववा है जोकर सबिले़ संसर आपम फाद यह सेनसर सबना पर लगा हुआ कि कि जहांसे बासे बारायर एस जगहसे और इस जगह से आकर यह सब लाइए इस जगह से लग गया गख़कि और इंदर है जो कि एक star delta motor है मतलब कि इस motor को star delta wire से मतलब कि power से run करते हैं यहाँ पर कुछ motor का detail दिया गया है जो कि अभी clear नहीं है इसलिए में से नहीं देख पाएंगे यह भी एक three face motor है जिससे के हम इस blower को यह जो उपर में जो blower है इस blower को run करते है यह उसका उस side का area है high side का जहां से यह जो black wire जा रहा है यह black wire यह black wire उस तरफ से जाकर यह panel पर जाएगा वीडियो की last में मैं आपको इसका electrical panel भी दिखाऊंगा कि वह किस तरका होता है और इसमें कितने conductor लेगे होते हैं इस system को run करने के लिए मैं आपको इस भाहर से दिखाता हूं यह इस जगह पर यह रिटन लाइन है यह जो रूम के अंदर साय गए रिटन लाइन इस जगह से होते हुए यहापर जो cooling coil है सामने यह cooling coil से पास करते हुए हवा ठंडा हो जाएगा और ठंडा होने के बाद इस जगह से हवा यह blower सक कर करेगा और उपर की तरफ सप्लाई करेगा यह उपर के तरफ से सप्लाई होते हुए वापस हवा रूम में चला जाएगा यहां पर यह distributor लगा हुआ है यह पूरे cooling coil को ठंडा करने के लिए इस तरह का distributor यूज करते हैं पर जो छोटा सिस्टम होता है इस प्लिट एस बगारा उसमें हाँ सिस्टम पर आपको इस तरह का distributor देखने को नहीं मिलेगा बढ़े cooling coil पर इस तरह का distributor यूज करते हैं ताके जो इसका पूरा cooling coil है वो पूरे तरीके से ठंडा हो सके इस जगा से इसका main drain line है यह इसका drain line है इस जगा पर यह द्रेन line है और निचे इसका main drain line है इस जगा से है यहाँ पर side में जो रड़ी yellow blue है वो three face है सामने चार conductor लगा हुआ है जो चार compressor के लिए है और उपर line से आपको साथ conductor नजर आ रहा होगा यह condenser motor और blower motor के लिए conductor है इस जगा पर इसका PC board है जिसमें के यह black वाला सब line से relay लगा हुआ है और यहाँ पर इसका screen है जिससे के हम इसे operate कर सकते हैं और जो भी fault होगा वो इस screen पर show करेगा यहाँ अब देख सकते हैं star delta conductor है और यह चार conductor जो है यह condenser fan के लिए है यहाँ पर conductor है यह चारो compressor के लिए चार conductor है और यहाँ पर इसका main power है जो के three face line है तो कुछ इस तरह से यह package यसी run करता है इसमें के चार compressor लगा हुआ है और conductor यूज करा गया है इसके compressor blower motor और condenser motor को run करने के लिए जो blower motor है उसे star delta पर run करा जाता है और चार conductor जो के चार compressor के लिए run किया गया है तो कुछ इस तरह से यह system work करता है जल्दी मैं इसके diagram पे इसकी wiring की भी वीडियो बनाऊंगा तो जब भी मेरे चैनल पर नए है चैनल को subscribe करें बेल एकन को प्रेस कर ले ताकि मेरे आगया आने पॉली हेल वुडियो की अप्डेट अब तक जरूर पहुंचें थैंक यू